हलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप I hope you all are doing well तो यह daily use sentences का वीडियो का part 7 है और इसे हम daily dose तो कहते हैं क्योंकि मैं रोजाना इसी एक वीडियो अप्लोड करता हूँ आपके लिए तो इसमें मैं आपको 5 sentences बताऊंगा और जो last sentence होगा हमारा छड़ा number का वो आपके लिए होगा वो आप 7 sentences provide कराता हूँ आपको ताकि आप जो हम पर focus कर सकें मैं आपको 10 भी provide करा सकता हूँ 20 भी provide करा सकता हूँ लेकिन उससे होगा क्या आप देख तो लेंगे वीडियो को समझ भी लेंगे लेकिन यूज नहीं कर बाएंगे तो इसलिए थोड़ा पर effective ताकि हम समझ पाएं उसे ताकि आप उसे use कर पाएं ठीक है तो छोड़े छोड़े sentences सही हम किसी भी language को learn करते हैं ठीक है तो एक साथ मिलके learn करते हैं ताकि अच्छे से याद कर सकें तो फिर वीडियो को start करते हैं तो हमारे पहला sentence है वो है ना उधार लो ना दो आपने देखा होगा कि इस तरह का हम sentence बहुत ज्यादा यूज करते हैं अपने मतलब मुस्टली जो है दुकानदार यूज करते हैं इस sentence को ना उधार लो न दो तो हम इसे कैसे बनाएंगे कैसे इसे जो है English में बोलेंगे बहुत ही easy है ठीक है और आज से आपको ना उधार लो न दो ये use करने की जरूरत नहीं है जो मैं बताता हूँ आप उसे use करना तो इसे हम बनाएंगे neither borrow nor land ना उधार लो न दो ये था हमारा पहला sentence use अब आपको ये करना है neither borrow nor land किसी के भी साथ ना कि ये ना उधार लो न तो इस्छा तो भोल जाओ अब क्योंकि आप English नहीं करें हैं तो आपको English का use करना होगा ठीक है समझ में आवे आप अब चलते हैं हमारे दूसरे sentence की तरफ तो ये है हमारा दूसरे नंबर का sentence गिले कपड़े न पहनो न पहनो से मतला हम पहले यूज़ करेंगे don't wear पहनने के लिए wear wet गिले clothes कपड़े don't wear wet clothes ये वता गिले कपड़ों के लिए wear means पहनना clothes means कपड़े तो don't wear wet clothes गिले कपड़े न पहनना अब चलते हैं हम आपने तीसे sentence की तरफ हमारे तीसरा sentence है वह नीली वर्दी पहने हुए था तो वह था ना he was wearing a blue नीली a blue uniform वर्दी वर्दी को यूनिफॉर्म बलते हैं a blue नीली वेरिंग पहने हुए था sorry was wearing पहने हुए था he was wearing a blue uniform वह नीली वर्दी पहने हुए था अब हम देखते हैं अपना fourth number का sentence हमारा जो चोथे number का sentence वह यह है यह coat पानी से नहीं भीगता तो यह coat it is a waterproof coat यह coat पानी से नहीं भीगता अब आप word to word translate करेंगे तो उसमें दिक्कत आएगी ठीक है तो आप सौचेंगे कि this क्यों नहीं किया यह किया है coat के लिए मतलब जो है यह इसे बोलते हैं non living thing उसके लिए it का use किया है it is a waterproof coat यह coat पानी से नहीं भीगता तो यह sentence है हमारा पाच्वा sentence होगी आपके लिए आपके पिता क्या करते हैं अब आप बनाएंगे इसे मुझे comment section में बताएंगे कि आप इसे कैसे बनाएंगे आपके पिता क्या करते हैं ठीक है कोशिस करनी है try आपको करते रहना है आप गलत बनाएं, सही बनाएं, कोई नहीं देख रहा है कि आप कोने कहां से हैं और किसने ये sentence बनाया बट आप जानते हैं कि हाँ मैंने सही बनाया या गलत बनाया जब आप बनाएंगे तो कोई और भी बनाएगा फिर वो आपको correct करेगा वो सकते हैं कि इस तरह से आप चाहिए पुरा process हो जाता है किसी भी language को सीखने का मतला एक दूसरे से correction करना जब आपको correct करने लगते हैं लोग तो समझ लेना कि हाँ, आपकी progress हो रही है ठीक है, तो आज की वीडियो यहीं तक थी मिलते हैं फिर अपनी next वीडियो में तब तक के लिए good bye